दोस्तों, हम सभी एक दूसरों को देखकर यह सोचते हैं, कि हमसे सुखी तो वह हैं, उसके पास तो घर है, परिवार है, वो कितना खुश है, और मेरे पास तो सिर्फ और सिर्फ दुख है, आखिर असल जिंदगी में सुखी कौन है, आईए इसे एक छोटी सी कहानी के माध्य हम से समझते हैं, नमस्कार दोस्तों, बहुत समय पहले की बात है, एक बार एक भिखारी गाव में भिक मांगने के लिए जाता है, भिखारी भिक मांगते मांगते एक किसान के दर्वाजे पर पहुंचता है, वह भिखारी किसान के घर का दर्वाजा खट-खटाता है, लेकि किसान के साथ लिप्टे हुए हैं, खेल रहे हैं, बिखारी को लगा कि शायद किसी ने मेरी बात पर ध्यान नहीं दिया, इसलिए उसने फिर से आवाज लगाई, जब उसने दूसरी बार आवाज लगाई, तो किसान की पत्नी ने सुना, और उसके बाद कुछ अनाज लेकर घ बच्चे पिता के साथ खेल रहे हैं, सब कुछ देखकर कितना अच्छा लग रहा था, काश मेरा भी परिवार होता, किसान का परिवार कितना खुश है, और एक मुझे देखो, दिन भर भीक मांगना पड़ता है, फिर घर आकर खुद से खाना बनाना पड़ता है, और मुझ परिशानी है, साहुकार से एक हजार उधार लेना पड़ेगा, पता नहीं, वह देगा या नहीं, किसान की पत्नी ने उसे धैरे रखने के लिए कहा और बोली, आप जाओ, आपको साहुकार पैसे देदेगा, किसान गाव में एक सेट के पास गया, जिसके पास कपड़े की दुकान थी, वह ब्याज पर लोगों को पैसा देता था। किसान ने सेट से एक हजार मांगे और जब सेट किसान को पैसा दे रहा था तो उसने देखा कि वहाँ पैसों का हिसाब लगा हुआ है। किसान जब वहाँ से निकला तो वह सोच रहा था कि साहुकार कितना खुश मैं कहां 500 या 1000 के लिए घबरा रहा हूं, परिशान हो रहा हूं और इस सेठ के पास 20-30,000 का हिसाब चल रहा है। किसान यह सोचते सोचते घर चला गया। सेठ की गाउं में छोटी सी कपड़े की दुकान थी। गाउं में कपड़े लाने के लिए उसे शेहर जाना पड़ता था। वह शेहर के एक बड़े दुकान से कपड़ा लाता था। अगले दिन वह सेठ शेहर पहुंचा और वहां जो बड़े दुकान के सेठ जी थे उनसे मुलाकात की और उनसे सेठ से कहा कि कपड़ा खरीदना है बड़े सेठ के पास उसका एक करमचारी संदेश आ रहा था कि एक लाख का फाइदा हो गया, दो लाख का फाइदा हो गया कोलकता में माल पहुँच गया है, मुंबई में हो गया ये सब उसको वहाँ देखने को मिला जब गाव का सेठ वहां से निकला, तो वह सोचने लगा कि हम अपने आपको इस गाव का सबसे बड़ा सेठ मान कर बैठे हैं और पांच हजार, दस हजार में खेल रहे हैं यहां तो लाखों का फाइदा हो रहा है ये सोचते सोचते वह सेठ कपड़े लेकर अपने गाव के लिए रवाना हो गया इसके बाद बड़े सेठ शेहर वाला सेठ के पास उनका नौकर आया और बोला एक उतार आया है मालिक, साथ लाख का घाटा हो गया है सेठ जी का दिमाग ठनक गया, तभी दूसरा नौकर आया और बोला आज आपको दावत में जाना है, अपने जो राय बहादुर साहब हैं, उनके यहाँ दावत है, लौर्ड साहब आने वाले हैं, आप तैयार हो जाईए हमने मोटर गाड़ी लगा दी है, सेठ जी दुखी मन से तैयार हुए और गाड़ी में बैठ गए, और कुछ देर के बाद सेठ जी राय बहादुर के घर पहुँच गए, वहाँ दावत सजी हुई थी, बड़े बड़े सेठ आये हुए थे सेठ जी के लिए तो बैठने तक की जगह नहीं थी, जैसे तैसे इनको कुरसी मिली, उसके बाद सेठ जी देखने लगे कि कमिशनर आ रहा है, कलेक्टर आ रहा है, बड़े बड़े अधिकारी, साहब आकर मिल रहे हैं, ये सब नजारा देखकर सेठ जी सोचने लगे कि कहां मैं अपने आपको सेठ मान कर बैठा हूँ और कितना खुश हो रहा हूँ, सबसे ज्यादा तो सुखी ये हैं, इनके पास बड़े बड़े अधिकारी आते हैं, चाय पीते हैं, हाथ मिलाते हैं, जलवा तो इनका है, इसके बाद सेठ जी राय बहादुर से मिले और उन्हें तोफा दिया, खाना खाया, और अपने घर के लिए रवाना हो गए, राय बहादुर साहब के यहां दावत खत्म हो चुकी थी, और इनका सर दर्द होने लगा, क्योंकि इन्हें दिन भर से चिंता थी, कि दावत कैसी होगी, जाकर कमरे में लेट गए, नौकर आकर इनकी करने लगे, जब सर दर्द बढ़ गया, तो डॉक्टर बुलाया, गया, तभी राय बहादुर साहब के पास एक संदेश आया, जिससे मालुम चला कि व्यापार में घाटा हो गया है, अब उनका सर दर्द और भी बढ़ गया, राय बहादुर ने अपने नौकरों से कहा, क्य उन्होंने देखा कि खिड़की से एक भिखारी जा रहा था, जो अपने हाथ में डंडा लेकर गाना गा रहा था, राय बहादुर साहब ने नौकरों से कहा, देखो, जिन्दगी में खुश तो ये है, सुखी तो ये है, इसको कोई चिंता नहीं है, ना घाटे की, ना देखी, ये वही भिखारी था, जो किसान को सुखी मानता था, खुश मानता था, दोस्तो हर इंसान खुश तो है, लेकिन वह अपने से धनवान व्यक्ती को देख कर दुखी हो जाता है, और उसे लगता है कि सिर्फ धनवान व्यक्ती ही खुश और सुखी है, लेकिन धनवा जी रहे हो वैसा जीवन पाने के लिए भी कुछ लोग तरस रहे हो। दोस्तो दूसरी शिक जो हमें इस कहानी से लेनी चाहिए, जो हमें अपने आप से रूबरू करवाती हैं और हमारी असलियत दिखाती है कि हम जैसे हैं वैसे ही अच्छे हैं। उसे लेकर अपने घर आता और अपने परिवार वालों के साथ कुछ समय व्यतीत करता था और फिर चैन से सो जाता था। ऐसा करते हुए उसे कई साल बीट गए थे। हर दिन की तरह वह अपना काम खत्म करके घर वापस जा रहा था। रास्ते में चलते चलते उसके मन में एक खयाल आया कि यह भी कोई जिंदगी है। मैं सुबह से शाम तक पत्थर तोड़ने का काम करता हूँ और शाम में मुझे थोड़े से पैसे मिलते हैं जिससे मुझे मेरे और मेरे परिवार का गुजारा हो पाता है। सायद आज मुझे कहीं से कुछ ऐसी शक्ति मिल जाए जि इससे मैं जो चाहूं हासिल कर सकूं। वह इस बात को सोचते सोचते सो गया। फिर नींद आने के बाद उसे एक सपना आया। सपने में उसने देखा कि वह रोज की तरह अपना काम खत्म करके घर लोट रहा था। तब ही रास्ते में उसे एक बहुत बड़ा घर दिखा। तब ही उसके मन में विचार आया। काश यह घर मेरा होता और मैं इसका मालिक होता और उसका इतना सोचते ही वह उस घर का मालिक बन गया। उसको यकीन ही नहीं हो रहा था कि उसने जो सोचा वह पूरा हो गया। लेकिन उसकी खुशी अधिक देर तक नहीं टिक पाई। और सब उसको देखने के लिए तड़प रहे थे। तब उसको यह एहसास हुआ कि मैं कितना छोटा हूँ। मेरा तो कोई अस्तित्व ही नहीं है इस राजनेता के समक्ष। काश। मैं एक राजनेता होता और मेरे पास इतनी क्षमता होती। उसके इतना सोचने की देर थी कि व प्यादा देर भी टिक नहीं पाई। क्योंकि धूप बहुत ही तेज थी और उस राजनेता को इतनी धूप में खड़े रहने की आदत नहीं थी उसे चक्कर आया और वह बेहोश हो गया। फिर उसे एहसास हुआ कि यह राजनेता सबसे ताकतवर नहीं है। यह जो सूरज ह यह सबसे ताकतवर है। उसके मन में आया कि काश मैं सूरज होता मेरे आगे कोई टिक नहीं पाता। उसको इतना सोचने की देर थी और वह सूरज बन गया। वह खुशी से पागल हो गया। पूरी दुनिया को यही रोशन कर रहा था। दुनिया में ऐसा कोई इनसान नहीं रोक सकता है। उसके मन में यह खयाल आया कि काश में बादल होता और वह बादल बन गया। उसको ऐसा लग रहा था कि वह आसमान में उड़ रहा है और वह जहां चाहे वहां जा सकता है। लेकिन कुछ देर बाद एक हवा का जोका आया जो उसे उड़ा ले गया। उसे एहस विश्वास हुआ कि बादल सूरज की रौशनी को रोक सकता है लेकिन हवा को नहीं क्योंकि ये हवा उसे बहा कर ले गई फिर उसके मन में यह विश्वास होने ही वाला था कि इस दुनिया में सबसे ताकतवर मैं हूँ लेकिन तभी उसके सामने एक पहाड आया उसने पूरी ताकत लगा दी लेकिन उस पहाड को नहीं हिला सका उसको ये एहसास हुआ कि कोई है जो हवा से ज्यादा शक्तिशाली है जिसमें हवा को रोकने का भी दम है फिर उसके मन में ये खيयाल आया कि काश में पहाड होता और वह पहाड बन गया, लेकिन हर बार की तरह उसकी खुशी ज्यादा देर तक नहीं ठिक पाई, एक जानी पहचानी आवाज उसे सुनाई दी, और साथ ही साथ उसको दर्द होने लगा, जैसे कि कोई है जो उसे तोड रहा है, मार रहा है, तब वह दर्द से चीखने लगा, और मैं वह बन जाऊं, जो पहाड को तोड़ने का दम रखता है, लेकिन इस बार उसकी यह ख्वाहिश पूरी नहीं हुई, वह चीखने लगा, चिलाने लगा, अपनी पूरी ताकत लगा दी, लेकिन इस बार वह नहीं बन पाया, उसका दर्द बढ़ता ही चला जा रहा था, उ यूकि कि असलियत में मैं वहीं हूँ, दोस्तो किसी से कुछ सीखना अच्छी बात है, लेकिन अपना अस्तित्व को भुला कर, किसी और के अस्तित्व को अपना लेना खुद का, एवं साथ ही उस इश्वर रूपी कारीगर का भी अपमान करना होता है, जिसे आपको सबसे आप अच्छे हैं, आपको किसी के भी जैसा बनने की कोई जरूरत नहीं है, आप जैसे भी हैं, सर्वश्रेष्ठ हैं, अगर आपको कुछ बनना है, तो अपने आपको पहचाने, अपनी क्षमताओं को पहचाने और अपना श्रेष्ठ संसकरन बने, और तिछरी सिक जो हमें इस कहानी से सिखनी जाहिए, एक गाव में एक राजा था, जिसने अपने जीवन काल में कई लड़ाईयां जीती, और काफी हद तक अपने सामराज्य का विस्तार किया था, क्योंकि समय के साथ राजा की सूझ बूझ और साहस के कारण सामराज्य बढ़ता गया, राजा या तो अपने शत्रूओं को परास्त करके वहाँ अपने सामराज्य का जंडा गार देता था, या फिर शत्रू स्वयम उसके सामने आत्म समरपन कर देता था, सामराज्य के अंदर भी सुख और शान्ती का माहौल था, लोग बिना किसी डर के खुशी से रहते थे, इसी तरह उन जानते थे कि इतने बड़े सामराज्य पर शासन करने के लिए उम्र से ज्यादा समझदारी और कुछ महत्वपूर्ण बाते माइने रखती हैं, जो इन बातों को अपना लेता है, वह इतने बड़े सामराज्य पर आसानी से शासन कर सकता है, तब ही एक दिन राजा ने अप आपकी हैसियत के मताबिक आपकी इस्एत करेगी, हर कोई चाहता है कि लोग उसकी इस्एत करें, उसे मजबूत समझें, लेकिन ये उतना आसान नहीं है, अगर आप चाहते हैं कि लोग आपका सम्मान करें, तो सब से पहले यह याद रखें, कभी भी किसी से आपका खुद क सम्मान करने के लिए ना कहे, किसी से सम्मान की भीख ना मांगे, ये कमजोरी की निशानी है, क्योंकि सम्मान लोगों के लिए एक शक्ति है, आप बने इतना अनमोल और शक्तिशाली ताकि उन्हें आपका सम्मान करना पड़े, क्या आप जानते हैं, लोग समुद्र का सम्मान क्यों करते हैं क्योंकि वह किसी को भी उसका सम्मान करने के लिए नहीं कहता है समुद्र की शक्ति से प्रभावित लोग उसका सम्मान करते हैं क्योंकि वह शक्तिशाली है लोगों के मन में समुद्र के प्रति सम्मान के अलावा आपके पास उस तरह की ताकत बनने का कोई और तरीका नहीं है ताकि लोगों को किसी भी स्थिती में आपका सम्मान करना पड़े इसके लिए आप स्वयम को जीवन के हर पहलू में मजबूत और शक्ति-शक्तिशाली बनाए अपना वादा हमेशा पूरा करें इससे आपको स्वचालित रूप से सम्मान मिलेगा साथ ही दयालू बने और दूसरों का भी सम्मान करें ये याद रखें कि हमेशा दूसरों से सीखते रहे कुछ ना कुछ घटित होता रहता है आप कभी भी सब कुछ नहीं जान सकते जीवन की वास्तविक शिक्षा भी वास्तविक जीवन से ही मिलती है युवा वस्ता में आप जितनी अधिक चुनवतियों का सामना करेंगे आप उतने ही अधिक मजबूत बनेंगे आने वाले समय में आप और अधिक प्रगती करेंगे ये जीवन का वह समय है जहां आपको लड़कियों के प्यार में नहीं पढ़ना है बलकि खुद को मजबूत बनाने पर ध्यान केंद्रित करना है जब आप एक अनमोल और शक्तिशाली व्यक्ति बन जाएंगे ताकि जब आप बनना चाहें तो यह अपने आप आ जाएंगे। अपने जीवन में बेहतरी लाएं और आगे बढ़ना शुरू करें तो कुछ लोग आपको पीछे खीचने की कोशिश करेंगे। कि आप ऐसा कर सकें साथ ही लोग आपको पीछे खीच लेंगे क्योंकि कुछ दोस्ती सिर्फ थोड़े समय के मनोरंजन के लिए बनाई जाती है। इसलिए जब आप उन चीजों को करना बंद कर देंगे तो उनका मजा कुछ समय के लिए कम हो सकता है जो वह आपके साथ बिताते थे। इसलिए वे आपको पीछे खीचने की कोशिश करेंगे और आपको अपने जैसा बना देंगे। राजा ने अपने बेटे से आगे कहा जब आप लक्ष के लिए काम करना शुरू करेंगे तो आपको ऐसे नए लोग मिलेंगे जो आपको समझेंगे और आपको आगे बढ़ने में मदद करने के लिए तैयार होंगे। भी हो सकते हैं इसलिए उनसे दूर से ही प्यार करें और अपना प्यार रखें। लक्ष पहले इसके लिए आपको सफल आदतें अपनानी होंगी। कई बार आपको दूसरी जगह जाकर रहना पड़ता है। आपको भी अकेलापन महसूस हो सकता है लेकिन यह बुरा नहीं है। कुछ समय अकेले रहे अच्छा है क्योंकि इससे यह समझने में मदद मिलती है कि आप वास्तव में कौन हैं और आप जीवन में क्या हासिल करना चाहते हैं। दोस्तो यह कहानी हमें सिखाती है कि हर इंसान खुश तो है लेकिन वह अपने से धनवान व्यक्ति को देखकर दुखी हो जाता है। और उसे लगता है कि सिर्फ धनवान व्यक्ति ही खुश और सुखी है। लेकिन धनवान होने के अर्थ यह नहीं कि वह व्यक्ति सुखी भ तो अब आपको जवाब मिल गया होगा कि जीवन में हर वह इंसान सुखी है जो अपने से उचे धनवान व्यक्ति की ओर नहीं देखता। जिस दिन आप अपनी क्षमताओं को समझ जाएंगे उस दिन से आपके अंदर से किसी और के जैसा बनने का या किसी और का जीवन जीने का जो जिद्ध है वह हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा और आप अपने जीवन को अच्छे से जी पाएंगे। तो दोस्तो कैसी लगी आपको ये कहानी आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए मिलते हैं ऐसी ही कोई नई कहानी में तब तक के लिए अपना खयाल रखे धन्यवाद और नमोह बुद्धाए।